जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, बात कर रहे हैं एक मई 2021 बुध के गोचर की और वृश्चिक राशि पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। दोस्तों, बुध ग्रह वृषभ राशि में एक मई को सुबह पाँच बजकर बत्तीस मिनट पर गोचर करेंगे। बुध ग्रह इस राशि में 26 मई तक रहने वाले हैं, सुबह सात बजकर पचास मिनट तक। दोस्तों, बुध ग्रह से छोटे भाई बहन, हाथ के कौशल, बुद्धि, इन सब का विश्लेषण किया जाता है। वृषभ राशि चक्र का दूसरा चिन्ह है जो शुक्र ग्रह द्वारा शासित है, तो इनका बुध के साथ मित्रतापूर्ण संबंध है। तो आइए जानते हैं वृश्चिक राशि के जातकों के लिए ये कैसा साबित होगा। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए बुध सातवें और ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं और वृषभ राशि में बुध का ये गोचर आपके लिए जीवन साथी, रिश्ते और साझेदारी के सातवें घर में रहेगा। व्यक्तिगत रूप से ये जो अवधि रहेगी ये थोड़ी सी कठिन हो सकती है, क्योंकि आपके और आपके जीवन साथी के बीच अहम का टकराव होगा। इसलिए अपने सभी मसलों को शांति से हल करने की कोशिश आप करें। इस राशि के जो जातक सिंगल हैं वो किसी खास व्यक्ति से मिल सकते हैं। व्यवसाय या साझेदारी व्यवसाय करने वाले इस राशि के जातकों को कोई बड़ा ऑफर मिल सकता है। व्यवसाय के लिए बहुत ही अच्छा समय रहेगा, लाभ मिलेगा आपको। हालांकि नए दोस्त, नए साझेदार बनाने के लिए ये समय उपयोगी नहीं है। नए व्यापार या साझेदारी में कोई कारोबार करने के बारे में सोच रहे थे तो ये समय बहुत ही उपयोगी है, क्योंकि इस समय आप जो भी कारोबार शुरू करेंगे, जो भी काम शुरू करेंगे, उसमें आपको सफलता मिलेगी। दोस्तों, ये समय आपकी प्रतिष्ठा में वृद्धि कराने वाला रहेगा। इस दौरान कुछ व्यापारियों की सामाजिक स्थिति में सुधार भी आएगा। आपके जीवन साथी को भी इस दौरान आपके जरिए मुनाफा मिल सकता है। उपाय के तौर पर आप रोज़ाना माता सरस्वती की पूजा करें तो आपको बुध ग्रह की कृपा प्राप्त होने लगेगी। बुध के प्रभाव से आपके हर कार्य बनने लगेंगे। आपकी बुद्धि, आपके विवेक और आपका समाज में मान सम्मान, साथ ही कार्य व्यापार में भी विस्तार होगा। तो दोस्तों, ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद।